Welcome to INEXT exam. आज है 16 अगस्त 2022 और 16 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह विभाजन के दौरान पीड़ितों और लोगों की पीड़ा को याद दिलाता है। आपको पता है जब 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्र हुआ था तो 14 अगस्त की रात को दो देशों में डिवाइड कर दिया गया था, एक भारत बना था और एक पाकिस्तान बना था। इसीलिए 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाया जाता है। लास्ट ईयर 2021 में प्रधानमंत्री मोदी ने विभाजन विभीषिका स्मरण दिवस मनाने की घोषणा की थी। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, विश्व हाथी दिवस और विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस ये 12 अगस्त को मनाया जाता है और राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर मनाया जाता है। कब? 12 जनवरी को। अच्छा, विश्व हाथी दिवस पर भी मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था। प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में शुरू हुआ और प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ? 1973 में। 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस और वर्ल्ड लॉयन डे मनाया गया। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस और नागासाकी दिवस मनाया गया। 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन दिवस मनाया गया। 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस और राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस मनाया गया। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 140वीं जयंती मनाई गई। पिंगली वेंकैया, इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का प्रारंभिक डिजाइन तैयार किया था। 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस और वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया गया। तो अगस्त में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो।
आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 16 वर्ग की पहली खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग 2022 किस शहर में आयोजित की जाएगी? तो अंडर 16 वर्ग की पहली खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग 2022 नई दिल्ली में आयोजित की जाएगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2023 में भारत कितने प्रतिशत इथेनॉल के साथ पेट्रोल की आपूर्ति शुरू करेगा? तो अप्रैल 2023 से भारत 20 प्रतिशत एथेनॉल के साथ पेट्रोल की आपूर्ति शुरू करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है और ये पेट्रोल भारत की चुनिंदा पेट्रोल पंप पर उपलब्ध रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने उत्सव सावधि जमा योजना शुरू की है? तो ये एसबीआई ने शुरू की है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस सावधि जमा योजना में 1000 दिनों तक की कार्यकाल के साथ सावधि जमा पर प्रतिवर्ष 6.10% की उच्च ब्याज दरें मिलेंगी। अब एसबीआई, एसबीआई की स्थापना कब हुई? 1955 में। एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और एसबीआई के प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार द्वारा आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में कितने स्वतंत्र निदेशकों को पुनः नियुक्त किया गया है? तो अभी आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में चार स्वतंत्र निदेशकों को फिर से नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये चार स्वतंत्र निदेशक कौन-कौन से हैं? सतीश के मराठे, एस गुरुमूर्ति, रेवती अय्यर और सचिन चतुर्वेदी। अब आरबीआई, आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल 1935 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और आरबीआई के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। अच्छा, शक्तिकांत दास आरबीआई के कौन से नंबर के गवर्नर हैं? तो ये आरबीआई के 25वें नंबर के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राकेश झुनझुनवाला का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो राकेश झुनझुनवाला ये एक निवेशक थे यानी कि इन्वेस्टर थे और अभी बासठ वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। राकेश झुनझुनवाला, इनको बिग बुल के नाम से भी जाना जाता था और लास्ट मंथ इन्होंने अपनी खुद की आकाशा एयरलाइन नाम की कंपनी शुरू की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने विश्व शांति आयोग के गठन की योजना बनाई है? तो अभी मैक्सिको के राष्ट्रपति ने विश्व शांति आयोग के गठन की योजना बनाई। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। मैक्सिको के राष्ट्रपति हैं एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर। इन्होंने अभी विश्व शांति आयोग के गठन की योजना बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जुलाई 2022 में भारत का निर्यात कितने प्रतिशत बढ़कर 36.27 अरब डॉलर पहुँचा है? तो जुलाई 2022 में भारत का निर्यात 11.51 परसेंट बढ़कर 36.27 अरब डॉलर पहुँचा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहली बार टाटा स्टील शतरंज में महिलाओं का टूर्नामेंट कहाँ होगा? तो ये अभी पहली बार कोलकाता में होगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। टाटा स्टील शतरंज में ये पहली बार महिलाओं का टूर्नामेंट होगा और कहाँ पे होगा? कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने राष्ट्रपति तट रक्षक पदक को मंजूरी दी है? तो हमारी राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने अभी राष्ट्रपति तट रक्षक पदक को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीलंका ने हम्बनटोटा बंदरगाह पर किस देश के शोध जहाज को डॉक करने की अनुमति दी? तो अभी श्रीलंका ने चाइना के शोध जहाज को हम्बनटोटा बंदरगाह पर डॉक करने की अनुमति दी। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब ये अनुमति श्रीलंका ने दी है, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और Sri Jayewardenepura Kotte. Colombo commercial capital है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे राष्ट्रपति कौन है? रनिल विक्रम सिंघे। कौन है? रनिल विक्रम सिंघे। अच्छा, ये जो मैप में आपको श्रीलंका दिख रहा है, यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है पाक की खाड़ी। इसे शुद्ध हिंदी में पाक जल डमरू मंडल और इंग्लिश में पाक स्ट्रेट कहते हैं, लेकिन पाक की स्पेलिंग याद रखना, P A L K. Next question है, हाल ही में भारत बायोटेक ने किस देश के पहले इंट्रानेजल वैक्सीन का परीक्षण पूरा किया है? तो भारत बायोटेक ने अपने देश भारत के पहले इंट्रानेजल वैक्सीन के परीक्षण को पूरा किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये जो वैक्सीन है ये बूस्टर डोज की तरह उपयोग किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समुद्र तट की सुरक्षा के लिए किस राज्य सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया है? तो अभी समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अपने तटों की सुरक्षा के लिए एनआईओटी यानी कि national institute of ocean technologies के साथ समझौता किया है उड़ीसा ने। अब उड़ीसा ने किया तो यह है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण अभी उड़ीसा में किया गया। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अच्छा, उड़ीसा में भितरकनिका नेशनल पार्क है, नंदन कानन चिड़ियाघर है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। उड़ीसा के दो गांव को अभी सुनामी रेडी डिक्लेयर किया गया था। वो दो गांव कौन से हैं? नोलिया साई और वेंकट रायपुर। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने श्रीलंकाई नौसेना को ड्रोनियर समुद्री निगरानी विमान सौंपा है? तो अभी भारत ने श्रीलंकाई नौसेना को डोर्नियर समुद्री निगरानी विमान सौंपा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में ग्राम रक्षा गार्ड योजना 2022 लागू हुई है? तो ये जम्मू कश्मीर में लागू हुई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पहले इसे ग्राम रक्षा समिति के नाम से जाना जाता था, जिसमें भारतीय सेना और पुलिस द्वारा गांव के स्वयंसेवकों को प्रशिक्षित किया जाता था। अब इसका नाम ग्राम रक्षा गार्ड योजना कर दिया गया है। अब जम्मू कश्मीर, तो ये है मैप में जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के प्रेजेंट टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। अच्छा, अभी कश्मीर में पहली बार मच्छल महिला क्रिकेट लीग का आयोजन किया गया। देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत जम्मू की संबा की पल्ली पंचायत बनी है। अच्छा, जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में चिनाब नदी पर 540 मेगावाट की क्वार जल विद्युत परियोजना को मंजूरी दी गई। अच्छा, जम्मू कश्मीर में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? दच्चीगाम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है और doctor Salim Ali national park है। यहाँ पे कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखना, doctor Salim Ali national park Jammu Kashmir में है और डॉक्टर सलीम अली पक्षी विहार गोवा में है। अच्छा, जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है, मानसबल झील है, ये जम्मू कश्मीर के इंपॉर्टेंट लेक हैं।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य में एक विधायक एक पेंशन स्कीम लागू की गई है, तो ये पंजाब में लागू की गई, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.